नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vikas Gk Classes में। जैसा कि आपको रोज़ पता है, शाम को आठ बजे अपनी राजस्थान पशु परिचर की क्लास होती है। सुबह साढ़े छः बजे इंडिया और वर्ल्ड की करंट अफेयर की क्लास होती है। शुरू करते हैं आज की क्लास। इससे पहले आप चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो अंत तक देखिएगा दोस्तों, बहुत कुछ जानकारी मिलेगी पशु परिचर से रिलेटेड। शुरू करते हैं आज की क्लास। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो आज हम पढ़ेंगे गोवंश की दुधारू नस्लें पढ़ेंगे। इंडेक्स में गोवंश की दुधारू नस्लें पढ़ेंगे। पशु नस्ल, उद्गम, वितरण क्षेत्र, शारीरिक पहचान, विशेष लक्षण, दूध उत्पादन प्रति ब्यांत और शारीरिक भार, ये सब इंडेक्स के माध्यम से पढ़ेंगे। तो पहली नस्ल होगी अपनी, वो होगी गिर नस्ल। काठियावाड़ गिर फॉरेस्ट गुजरात में उसका उद्गम स्थल हुआ है दोस्तों। वितरण क्षेत्र अजमेर, भीलवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, जूनागढ़, अहमदाबाद में है। और इसकी पहचान यानी लक्षण क्या है, कौन सी गाय गिर होगी? गहरा लाल, सफ़ेद चॉकलेट, भूरे व काले रंग के धब्बे होंगे, वो गिर होगी। और चौड़ा उभरा ललाट, कान पत्तीनुमा नीचे लटके हुए, कान के ऊपर नोच होगी दोस्तों, याद रखिएगा। और इसके अलावा काजल डाली हुई शर्मीली इसकी आंखें होंगी, मतलब काजल जैसी शर्मीली आंखें होंगी। और दूध उत्पादन 2000 लीटर से 2500 लीटर पर ब्यांत है। और नर का भार है 540 किलोग्राम और मादा का है 386 किलोग्राम। ये तो अपनी गिर नस्ल थी दोस्तों, याद रखिएगा। आगे दूसरी नस्ल है, उसका नाम है थार पारकर, ग्रे सिंधी व सफ़ेद सिंधी भी उसे बोलेंगे। इसका उद्गम स्थल हैदराबाद का थार पारकर जिला, पाकिस्तान का सिंध प्रांत, ये दोनों जिले हैं दोस्तों। एक तो पाकिस्तान का है और एक हैदराबाद का थार पारकर है। राजस्थान में वितरण क्षेत्र है जैसलमेर, जोधपुर, मेवाड़। और इसकी विशेषता लक्षण सफ़ेद रंग अथवा ग्रे सिंधी होगी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, सिर मध्यम होगा, चौड़ा ललाट उभरा हुआ होगा और भारी भरकंप इसकी थुई होगी, यानी हम्प भी मिलेगा इसमें दोस्तों। नवल फ्लैप सुविकसित लटकी हुई होगी, नवल फ्लैप होगी जो सुविकसित लटकी हुई होगी। दूध देगी दोस्तों ये एक ब्यांत में पूरा 2500 लीटर। नर का भार होगा 480 और मादा का भार होगा 400 किलो। याद रखिएगा कौन सी नस्ल, थार पारकर। नेक्स्ट नस्ल है अपनी और वो है साहीवाल। बहुत बहुत बढ़िया गाय है दोस्तों साहीवाल, या लोला ब्रीड भी इसे बोलेंगे या इसे मुल्तानी भी बोल देंगे। मोंटगोमरी पाकिस्तान अधिकृत पंजाब वाला जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान वाला जो पंजाब है वहाँ इसकी उत्पत्ति हुई है दोस्तों। और गंगानगर पंजाब में अपने भारत में मिलेगी, गंगानगर और पंजाब में। लक्षण गहरा लाल, हल्का लाल और चौड़ा ललाट, सुविकसित हुई, भारी भरकंप गल कंबल, यानी गले के नीचे जो ऐसा कंबल होता है भारी भरकंप होगा दोस्तों। और नर का लोला लटका हुआ, यानी ये एक टाइप की कंबल टाइप ही होता है दोस्तों। और मादा में सुंडी सुविकसित होगी और आंखों के चारों तरफ सफ़ेद लिंग यानी सफ़ेद घेरे मिलेंगे दोस्तों आंखों के चारों ओर। दूध देगी अपने को 2725 लीटर से 3175 लीटर प्रति ब्यांत देगी, यानी 10-11 महीने जितना दूध देगी इतना देगी। नर का वजन होगा 550 जबकि मादा का होगा 400 किलोग्राम भार होगा दोस्तों, याद रखिएगा। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं सिंधी, रेड सिंधी की। रेड सिंधी की कराची व हैदराबाद मिलेगी दोस्तों इसका उद्गम स्थान। और अधिकतर बड़े फार्म हाउस जैसे एनडीआरआई करनाल, नैनीताल में ये भारत में आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि रेड सिंधी पर ये बड़े बड़े संस्थान है ना दोस्तों, वो क्या करते हैं, अनुसंधान करते रहते हैं। और इसकी विशेषता लक्षण है गहरा रंग लाल होगा, थुई व डेवलप पूर्ण विकसित होगी, यानी इसकी थुई होगी पूर्ण विकसित होगी। और नर में शीत लटका हुआ होगा दोस्तों, और सींग छोटे पीछे मुड़े हुए होंगे, सींग इसके छोटे होंगे बट पीछे की ओर मुड़े होंगे, कौन सी के, रेड सिंधी के। और इसका दूध होगा 1100 से 2600 लीटर दोस्तों पर ब्यांत होगा, जबकि नर का भार 480 और मादा का 386 किलोग्राम भार होगा दोस्तों। आगे बात करते हैं दोस्तों द्विकाजी नस्ल की गायें। अब की बार बी द्विकाजी नस्ल की गायें कौन सी है, कांकरेज गायें हैं, सांचौरी गायें भी बोलेंगे। और उद्गम स्थल कच्छ का रण है दोस्तों, जबकि अपने राजस्थान में वितरण क्षेत्र जालोर, सांचौर, बाड़मेर यानी सीमावर्ती क्षेत्र में ये गायें देखी जा सकती है। <clears throat> शारीरिक पहचान के लिए विशेष लक्षण क्या होंगे, भारी भरकम नस्ल है, आधार पर चौड़े भरकम लंबे अर्थ अर्थ सींग होंगे, यानी जहाँ से सींग निकलते हैं दोस्तों वहाँ बहुत ज़्यादा चौड़े होंगे। और ये जो अमूमन सड़कों पे देखी जाती है बड़े बड़े झुंडों में, वो गाय है दोस्तों। सिल्वर ग्रे रंग होता है इसका, चौड़ा धसा हुआ प्लेट नुमा ललाट होगा। चाल कैसी होगी, सवाई, ये बात इंपॉर्टेंट नोट करना, सवाई चाल के लिए ये गाय प्रसिद्ध है, प्रश्न आ सकता है। अब इसका दूध उत्पादन होगा 1300 से 1500 लीटर, नर का भार 520, मादा का भार होगा 400 किलोग्राम। ये अपनी गाय थी द्विकाजी नस्ल की, कांकरेज गाय की हमने बात की है। आगे बात करते हैं दूसरी नस्ल होगी द्विकाजी नस्ल में ही दोस्तों हरियाणा यानी हरियाणवी गाय। वितरण उद्गम स्थल होगा इसका रोहतक, हिसार, गुड़गांव, हरियाणा। और राजस्थान में जयपुर, अलवर, झुंझुनू, चूरू में ये देखी जाती है, यानी शेखावाटी और ढूंढाड़ क्षेत्र में मिलेगी आपको। इसके अलावा इसके लक्षण सफ़ेद गहरे रंग होगा, सींग छोटे, पतली चमड़ी की और नवल फ्लैप नहीं होता, यानी इसमें थुई नहीं होती है दोस्तों।
याद रखिएगा। इसके अलावा थुई थुई तो होती है बट वो कंबल नहीं होता है दोस्तों, कंबल। इसके अलावा दूध उत्पादन एक हज़ार से बारह सौ लीटर प्रति ब्यांत होगा। नर का वजन चार सौ बीस और मादा का कितना होगा, तीन सौ चौवालीस किलोग्राम भार होगा। आगे नस्ल है दोस्तों अपनी, वो है राठी नस्ल। उत्पत्ति कहाँ से होती है राठी नस्ल की? द्विकाजी नस्ल है। दूध उत्पादन और बैल भी अच्छे कार्य में आते हैं, उसे द्विकाजी नस्ल बोलेंगे। इसकी उत्पत्ति साहिवाल थारपारकर व रेड सिंधी से हुई है दोस्तों, यानी एक क्रॉस है, साहिवाल और थारपारकर का क्रॉस है, तब ये गाय पैदा हुई है। राजस्थान में वितरण क्षेत्र बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और अनूपगढ़ मिलेगा दोस्तों। जबकि इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इसका लक्षण होगा चितकबरा रंग मिलेगा, छोटा ललाट मिलेगा आपको, आकार मध्यम मिलेगा। और इसके अलावा दोस्तों आगे देखिएगा कि इसमें दूध की क्षमता होगी एक हज़ार से पंद्रह सौ लीटर पर ब्यांत होगी। नर का वजन चार सौ और मादा का तीन सौ चौवालीस, कांकरेज वाला ही सेम टू सेम वजन वजन है दोस्तों, याद रखना। इसके अलावा नेक्स्ट गाय अपनी मेवाती गाय, ये महाराष्ट्र में मिलेगी, काशी क्षेत्र में आपको दोस्तों। इसका उद्गम स्थल कहाँ से हुआ है, यानी महाराष्ट्र का काशी क्षेत्र, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, मथुरा, डिग, खैरथल, तिजारा, ये अपने राजस्थान के दोस्तों जिले हैं जहाँ पर ये देखी जाती है। इसकी विशेषता मैं आपको बता दूं कि सफ़ेद सींग होंगे, ललाट चौड़ा उभरा होगा, जबकि सींग छोटे होंगे, आंखों के चारों तरफ घेरा भी मिलेगा आपको इस गाय के दोस्तों। इसके अलावा आप देखिएगा कि इसमें दूध उत्पादन की क्षमता कितनी होगी, एक हज़ार लीटर से बारह सौ लीटर पर ब्यांत आपको दूध देगी ये गाय। इसके नर का वजन चार सौ किलो, जबकि मादा का वजन कितना होगा, मादा का वजन होगा तीन सौ बीस किलोग्राम दोस्तों, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और सामने बेल आइकन का घंटी है उसको ऑल पे सेट करना ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। मैं ज़्यादा टाइम व्यर्थ नहीं करता हूँ, आपके आठ से दस मिनट की वीडियो इसलिए बनाता हूँ क्योंकि अभी एग्जाम में कई दिन पड़े हैं दोस्तों, और हम अच्छे से धीरे धीरे सिलेबस कंप्लीट करेंगे। बत्तीस टॉपिक है इसमें कंप्लीट कराऊंगा मैं आपको बत्तीस के बत्तीस टॉपिक दोस्तों। तो सुबह अपनी साढ़े छः बजे क्लास होगी इंडिया और वर्ल्ड की करंट अफेयर की, उसमें आना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, फॉलो करें Vikas Gk Classes Facebook page और Vikas Gk Classes Instagram page follow करना ना भूलें। और इस वीडियो की आपको पीडीएफ मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम चैनल का लिंक चैनल के बायो में मिलेगा दोस्तों आपको। तो मिलते हैं सुबह साढ़े छः बजे दोस्तों, और कल हम शाम को करेंगे भारवाहक तीसरी नस्ल, अपने तीसरा टाइप होगा भारवाहक, ये सारी कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद विदेशी नस्ल आएगी वो भी करेंगे। तो मिलते हैं कल साढ़े छः बजे दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।